Hello Capricorn, welcome to love with universe. आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं कि 2024 के फर्स्ट थ्री महीना आपका कैसा गुजरने वाला है, जनवरी, फरवरी एंड मार्च महीना। ओके, सो देख लेते हैं इन थ्री महीने के अंदर क्या-क्या बड़े-बड़े बदलाव आपको देखने को मिलेंगे, क्या-क्या चेंजेस आ रही हैं आपके करियर के साइड से, आपके लव लाइफ के साइड से। सो यस, प्लीज़ पॉजिटिव रहें एंड, uh, देख लेते हैं हम डिटेल में कि कौन से चेंजेस आने वाले हैं आपके लाइफ में इन थ्री मंथ्स के अंदर। मेरे एक सेकंड चैनल है जिसको मैंने आप लोगों के रिक्वेस्ट के ऊपर ही ओपन किया है, जिसका नाम है ब्लू मून टैरोट। सो उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप चाहो तो वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हो मेरे सेकंड चैनल को। वहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ पिक कार्ड्स रीडिंग्स देखने को मिल जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर। ओके, तो ओके फाइन, सो देख लेते हैं बॉटम ऑफ द डेक को। बॉटम ऑफ द डेक में है यहाँ पर किंग ऑफ स्वॉर्ड्स। फाइन, देखो आपके दिल में इस टाइम पर छुरियाँ चल रही हैं, मुझे दिख रही हैं। कुछ चीज़ों को आप बदलना चाहते हो बट आप नहीं बदल पा रहे हो। आपके दिल में इस वजह से बहुत सारा भागदौड़ मच रहा है। कुछ चीज़ों को आप एकदम से तोड़ मरोड़ कर आगे बढ़ना चाहते हो, कुछ चीज़ों को ना एकदम से चीर फाड़ के पीछे ढकेल के सक्सेस पाना चाहते हो। मुझे दिख रही है आपके अंदर एक आग अभी है, किसी एक चीज़ को पाने का जो जुनून है, जज्बा है, वो आपके अंदर मुझे दिख रही है। सो, अभी आप ना बहुत ज़्यादा इमोशनल तरीके से नहीं सोच रहे हो एंड आपका जो ये थॉट्स हैं, आपका जो ये सोचना है, वो बहुत ज़्यादा अभी प्रैक्टिकल बन चुका है। टाइम के साथ साथ आपका पर्सनालिटी भी चेंज हो चुका है, मुझे दिख रही है। आप जैसे इंसान पहले थे अभी आप वैसे नहीं हो, ना ही आपका सोचने का तरीका वैसा है, ना ही आपका मन वैसा है। आपका मन भी बहुत सारा दर्द को अपने अंदर छुपा के रखा है एंड इसी वजह से आप ऐसा इंसान अभी बने हो। तो आपका ये जो पर्सनालिटी है ये कहीं ना कहीं ना आ, बहुत ज़्यादा इफेक्ट छोड़ने वाला है आने वाले तीन महीनों में। तो देख लेते हैं कि डिटेल में क्या होने वाला है रीडिंग के थ्रू। सो, देखो आ, एकदम में सेंटर में जो कार्ड आया है वो है नाइन ऑफ पेंटिकल्स, जो कि बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है एंड बहुत ब्यूटीफुल बातें भी करता है। तो पहले देख लेते हैं यहाँ पर कौन कौन से एनर्जीज हैं। यहाँ पर earth sign Taurus Virgo Capricorn है बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से। इसके साथ water sign Cancer Scorpio Pisces हैं, fire sign Aries Leo Sagittarius है एंड बॉटम ऑफ डेक से air sign Gemini Libra Aquarius है।
ओके, सो देखो, फर्स्ट जो बड़ा बदलाव मुझे नज़र आ रही है, आप इस कॉर्नर वाइज देख सकते हो। King of cups, nine of pentacles and knight of pentacles. आप किसी एक चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा अभी बिजी हो, दिख रही है मुझे। किसी एक चीज़ के ऊपर बेहद ज़्यादा तरीके से एफर्ट डाल रहे हो, ओवरनाइट कर रहे हो, ओवरलोड ले रहे हो। इतना ज़्यादा कोशिश करने के बाद भी कहीं ना कहीं आपको ना फल नहीं मिल रहा है, आपको सफरिंग ख़त्म होने का कोई भी चांस नहीं दिख रही है। एंड इसी वजह से आप बहुत ज़्यादा धैर्य रख कर बैठे हो कि यस, आपका जो फल है, आपका जो आ, काम का नतीजा है वो आपको मिलेगा। एंड इसी वजह से प्रे भी कर रहे हो, मैनिफेस्टेशन भी कर रहे हो। ओके, सो आने वाले टाइम में मुझे दिख रही है कि JANUARY मंथ के तेरह तारीख से, कुछ लोगों के लिए नौ तारीख भी दिख रही है, मतलब कि ओवरऑल JANUARY मंथ के मीट से आपके लाइफ में आपका जो काम का फल है, काम का रिजल्ट है, आपका कर्मा, वो यहाँ पर ब्यूटीफुल तरीके से आने वाला है। क्योंकि यहाँ पर आपको जब भी फल मिलना स्टार्ट होगा ना, बहुत एक्सेस तरीके से मिलेगा, क्योंकि जो भी चीज़ें अभी तक आपके लाइफ में रुका हुआ था वो एक साथ आपके लाइफ में एंटर कर जाएगा। एंड नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं ना कहीं अबंडेंस को इंडिकेट करता है। इस टाइम पर आपके कामों में ना आपको ग्रोथ, सक्सेस, अचीवमेंट्स एंड um, मुनाफा भी देखने को मिल सकता है अगर आप बिजनेस करते हो। या फिर अचानक से ना आपको कहीं से आ, कुछ आ, खोया हुआ मनी भी मिल सकता है, या फिर आ, गुमा हुआ चीज़ें अचानक से आपको मिल सकता है, जिस जो चीज़ हो सकता है आपके लिए बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो, कोई रिंग हो सकता है आपने बहुत टाइम पहले गुमा दिया था, तो ये मिरेकल आपके लाइफ में पॉसिबल होती हुई दिख रही है मुझे। एंड अगर आप पैसों के मामले में बहुत ज़्यादा परेशानी में थे, बहुत ज़्यादा उधारी हो चुका था, आ, तो ऐसे जो उधार है ना वो चुकता होते हुए दिख रहे हैं। या फिर अगर आप लोगों को उधार दे रहे थे, लोग आपको वापस नहीं कर रहे थे, तो यस, इस टाइम पर आपको उधारी वापस भी मिलती हुई दिख रही है, उधार का जो पैसा है। एंड इस टाइम पर ना बैंक में बहुत सारा मनी सेव भी करने वाले हो। आप जो भी काम करते हो उस काम में आपको बढ़ोतरी दिख रही है, उस काम में आपका इंक्रीमेंट मुझे नज़र आ रहा है, आपका स्किल और ज़्यादा इम्प्रूव होने वाला है। फसल काटने का टाइम आती हुई दिख रही है आपके लिए। इस टाइम पर आपके पास कुछ गिफ्ट्स, कुछ इनविटेशंस, कुछ बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी भी आ सकता है आपके करियर के साइड से। एंड जो सेकंड बड़ा बदलाव यहाँ पर मुझे दिख रही है वो आप इस कॉर्नर वाइज देख सकते हो, three of wands, nine of pentacles, two of pentacles. किसी एक चीज़ को लेकर आप बेहद ज़्यादा तरीके से कंफ्यूज्ड हो, उस कंफ्यूजन का सोल्यूशन आपके पास आने वाला है।
एंड इसके साथ ही मुझे दिख रही है कि आप ना कोई नया नौकरी शायद ज्वाइन करने की कोशिश कर रहे थे, कोई नया बिजनेस ओपन करने की कोशिश कर रहे थे या फिर कुछ नया क्रिएटिव करने की कोशिश कर रहे थे एंड आपको परमिशन नहीं मिल रहा था, आपको अश्योरेंस नहीं मिल रहा था। तो यस, आने वाले टाइम में आपको ये परमिशन मिलने वाला है। एंड इस चीज़ के थ्रू कहीं ना कहीं आपका जो न्यू स्टार्टिंग होगा आपके करियर के साइड से, तो वो बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल वे में आपके पास आने वाला है। कुछ लोगों के लिए दिख रहे हैं कि आप एक से ज़्यादा साइड में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे थे या फिर एक से ज़्यादा साइड में लव लाइफ के साइड से भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए इन्वेस्ट कर रहे थे, वो चाहे आपका लव हो, मनी हो, इमोशंस हो, टाइम हो, तो आपके जो दो तरफ का इन्वेस्टमेंट है या फिर एक से ज़्यादा साइड में आप जो इन्वेस्टमेंट दे रहे थे उस साइड से भी, मतलब कि एक से नहीं, एक से ज़्यादा साइड से भी आपके पास मुनाफा आती हुई दिख रही है, पैसा आता हुआ दिख रहा है, बढ़ोतरी होती हुई दिख रही है। आपका जो भाग्य है ना वो एक नया मोड़ लेता हुआ दिख रहा है मुझे। एंड जिस चीज़ के लिए आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे, बैठे हुए थे कुछ चीज़ें स्टार्ट करने के लिए, तो वो चीज़ भी स्टार्ट होती हुई दिख रही है थ्री ऑफ वंस के थ्रू। ये चीज़ कहीं ना कहीं मुझे फेब्रुआरी मंथ के लिए दिख रही है। ओके, मतलब कि फेब्रुआरी के मीट से या फिर फेब्रुआरी के एंड से हो सकता है। बहुत कम लोगों के लिए फेब्रुआरी के स्टार्टिंग से दिख रही है। जो थर्ड बड़ा बदलाव मुझे यहाँ पर दिख रही है वो आप यहाँ पर देख सकते हो, आपका स्पिरिचुअल अवेकनिंग, आपका स्पिरिचुअल ग्रोथ यहाँ पर दिख रही है। आप आने वाले टाइम में हो सकता है पक्षी खरीदो या फिर कोई घर में पेट्स लाओ, मतलब ये MARCH मंथ के साइड में दिख रही है मुझे। एंड इस टाइम पर आप किसी आ, मंदिर मस्जिद में भी विजिट करने को जा सकते हो, भगवान को ग्रैटिट्यूड शो करने के लिए भी जा सकते हो। आप अपने फ्यूचर तगड़ी तरीके से, स्ट्रॉन्ग तरीके से आ, प्लान करते हुए दिख रहे हो। उस चीज़ में डिवाइन आपके साथ रहेंगे। ऐसा नहीं है कि आप अकेला रहोगे, आपका जो गार्डियन एंजल है वो आपके साथ रहेंगे। ये एक चीज़ मुझे दिख रही है। एंड डिटेल में चेक कर लेते हैं कि क्या बात है। प्लीज़ पॉजिटिव रहें। एंड uh, मुझे और एक चीज़ भी दिख रही है कि लव लाइफ के साइड से भी अगर आप बहुत ज़्यादा दुविधा में थे तो ये दुविधा भी जाने वाला है आपका। यहाँ पर JANUARY मंथ के लिए है प्यूरिफिकेशन। आपका जो लाइफ है ना वो बहुत ज़्यादा प्यूरिफाई होने वाला है, डिवाइन प्यूरिफाई करने वाले हैं। JANUARY मंथ से, मतलब कि JANUARY मंथ के स्टार्टिंग से आपके लाइफ में बहुत कुछ ना चले जाता हुआ आप देख पाओगे, बहुत कुछ आप रिलीज़ कर दोगे। जो चीज़ आपको सैक्रिफाइस करवा रहा था, जो चीज़ अननेसेसरी आपकी लाइफ में एग्जिस्ट कर रहा था, वो चाहे कुछ सिचुएशंस हो, वो चाहे कुछ चीज़ें हो, वो चाहे कुछ लोग हो, जो भी आपके लाइफ में अननेसेसरी था आ, वो चीज़ आपके लाइफ से चला जाएगा एंड आपका जो लाइफ है वो प्यूरिफाई हो जाएगा, चमक उठेगा। कुछ लोगों की वजह से हो सकता है आप आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, कुछ लोगों के गलत मशवरे की वजह से हो सकता है आप पीछे रह जा रहे थे, तो यस, उस लोगों को भी इस टाइम पर डिवाइन आपसे दूर करने वाले हैं।
जो चीज़ आपको सर्व नहीं कर रहा था वो चीज़ आपके लाइफ से चला जाएगा। सो आपको इस टाइम पर पॉजिटिव होकर चीज़ों को एक्सेप्ट करना है। यहाँ पर आप देख ही पा रहे हो बारिश के दौरान ये जो पत्ते हैं, ये जो फूल हैं, ये चमक रहे हैं, धूल मिट्टी सब साफ हो रहे हैं। नेक्स्ट फरवरी मंथ के लिए यहाँ पर है फ्रीडम। आप एकदम से पंख फैला कर उड़ने वाले हो। बहुत सारे कामों में आपको फ्रीडम मिल जाएगा। जिस काम के लिए आप यहाँ पर अटके हुए थे, मैंने आपको बताया, बहुत सारे कामों से आपको परमिशन, अश्योरेंस मिल जाएगा। आपका मन भी अगर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सिचुएशन में चल रहा था तो उसको क्लैरिटी मिल जाएगा। सो यस, आने वाले टाइम में आप उड़ने वाले हो। आपका दिल जहाँ पर कहेगा, जो करने को कहेगा वही करने वाले हो। कोई भी पाबंदियाँ नहीं दिख रही है मुझे। अगर आप कुछ चीज़ें खरीदने की कोशिश कर रहे थे, कुछ चीज़ों को बेचने की कोशिश कर रहे थे, हो नहीं रहा था, प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहा था, तो यस, ये चीज़ भी यहाँ पर एकदम से इजीली होता हुआ दिख रहा है। डिलाइट मार्च महीने के लिए आया है, खुशियाँ, पॉजिटिविटी, लाइट आपके लाइफ में एंटर करती हुई दिख रही हैं। ओके, सो बहुत सारे साइड से आपको गुड न्यूज़ेस मिलने का एक चांस दिख रही है मुझे मार्च महीने में। एंड खुशी का वजह भी रहेगा इनफ। ओके, सो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हीलिंग कैओस, आपके लाइफ से ना कुछ कैओटिक सिचुएशन uh, जाने वाला है। हो सकता है uh, कुछ चीज़ों में बहुत ज़्यादा शोर मच रहा था, हो सकता है कुछ चीज़ों को आपके लाइफ में एग्जिस्ट करवाने के लिए आपको लोगों से झगड़ा करना पड़ रहा था, आर्ग्यूमेंट्स करना पड़ रहा था। तो ये ऐसे सिचुएशंस आने वाले टाइम में ख़त्म होते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल आपके लाइफ में आ, इन थ्री महीने में शांति दिख रही है। कोई भी झगड़ा झमेला कलेश ऐसे सिचुएशंस बने नहीं रहेंगे। ओके, एक पीस, मेंटल पीस रहेगा आपके लाइफ में। So yes, thank you Capricorn, thanks for watching. इतनी देर तक रीडिंग को देखने के लिए, एंड तक रीडिंग को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। So thank you, bye.